नमस्कार सातियों और दोस्तों मेरे चनल पफिरा आपका स्वागत है और आज बात करने वाला हूँ आपसे एक वेबिनार के विशे में जो कि कल होने वाला है और एक दिन का वेबिनार है कुछ घंटों का है लेकिन इस कुछ घंटों के वेबिनार में खास बात ये है कि ये बहारी नहीं बलकि हर मानव के मस्तिशक के अंधर चलने वाले उल्जनों के विशे में बातचित करने के लिए आयोजित हो रहा है यानि कि आप अपने माइंड को किस परकार मैनेज कर सकते हैं अपने मन को किस परकार अपने नियंतरण में ला सकते हैं इस परकार के समवाद में आयोजित इस परकार के समवाद को बनाई रखने के लिए उस समवाद में आप भी शामिल हो सकते हैं इस वेबिनार में शामिल हो जो की हो रहा है 20 जून को शमा कीज़ेगा ठारा नहीं 20 जून को होने वाला है और सुबह 11 बजे से होने वाला है तो और सभी जानकारियां आपको वीडियो में दी जाएगी 2-4 में तो वीडियो को देखें पूरा और करें रजिस्ट्रेशन और सामिल हो इस वैब गोश्टी या वैब सेमिनार 20 जून 2020 सुबह 11 बजे होने वाला है ये वैब सेमिनार और गूगल मीट के माध्यम से आप इसको कर सकते हैं जॉइन और फेस्बुक लाइव भी चलेगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस संस्थान का फेस्बुक पेज का लिंक भी दिया है सकते हैं और उस लाइव परी चल्चा में आप भी सवाल जबाब कर सकते हैं इस बात का ध्यान रखिएगा और सो प्रतिशत आपको प्रमान पत्र मिलेगा यदि या फीड़ वैक फॉर्म बद कर जमा करते हैं वेबिनार में प्रस्तुत की गई जानकारियां जैसा कि मैंने को लेकर होने वाली है जैनकि जो हमारा ये माइंड है जिसे महात्मा गांधी भी माइंड की मजबूती की बात करते हैं और हिर्दे की मजबूती की बात करते हैं और जैसे गांधी जी ट्रिपल एच की बात करते हैं हैंड हार्ट एंड आपका माइंड इन तीन चीज की बात करते हैं तो उसमें से जो मश्तिस्क है मश्तिस्क का मजबूत होना और उस मजबूती का आंत्रिक रूप से मजबूत होना बेहत आवश्चक है आज के ही दोर में नहीं as a future और अगर भूत काल में हम जाते हैं अपने वरिश्ट नारिकों से अपने बुजर्गों से अपने उन पेडियों के बारे में सुनते पड़ते हैं कि उनका मस्तिश्क इतना मजबूत था कि हर परिस्तिती का सामना बेह ही शरलता और सहजदा से कर लिया करते हैं लेकिन आज के मानव का मस्तिश्क और आज के मानव का मन इतना कमजोर हो गया है कि परिस्तिती से लड़ने के बजाए परिस्तिती से दूर भागता है और परिस्तिती से दूर भागने के साथ सुएम भी भैबीत होता है और आज पास की वातावरण को भी भैबीत कर देता है क्योंकि भै आपकी मौत का सबसे पहला और आपके पतन का सबसे पहला कदम होता है इसलिए उस पतन को दूर निकलने के लिए पतन को उन्नती में बदनने के लिए आपको अपने मन और अपने मस्तिस्थ को मजबूत करना बहेर आवश्यक है क्योंकि उसी अर्ध शास्थ्र में एक व्यक्ति भी हुआ है भारत का जिसे बोलते हैं चानक के चानके के अर्ध सास्त्र में ये साफ तरीके से इस्पष्ट भी है ये दिया आप कभी अध्यन करेंगे चानके के अस्तिसार का कि अर्ध सास्त्र कि यानि कि जो अर्ध का नियंत्रन करते हैं जिसे हम वित्यमंत्री बोल सकते हैं फाइनिस मिनिस्टर बोल सकते हैं इन लोगों का मन पे नियंत्रन नहीं होगा तो ये इमानदारी से अपने कारे को नहीं कर पाएंगे क्योंकि धन की सुरक्षा और जिस देश का अर्थ तंत्र मजबूत होता है उसी तेश में राज तंत्र होता है परजा तंत्र होता है लोग तंत्र होता है और उसी को आम भासा में डेमोकरची बोलते हैं इसी लिए मन पे नियंत्रण और मन के साथ साथ मस्तिस्क पर नियंत्रण दोनों का परवंदन किस परकार से कर सकते हैं और क्या हमारे इतिहास में और क्या वर्तमान में हो रहा है और भविश के लिए कैसे अपने मन और मस्तिस्क को तैयार कर सकते हैं इस विशय पर होने वाली इस एक दिवसी व्याद गोश्टी में आप सभी हो शामिल ऐसा मैं करता हूँ उमीद डिस्किप्शन बॉक्स में आपको मैंने टेलीगराम चैट का एक लिंक दिया होगा एक रेजिस्टेशन का लिंक दिया होगा पर एक फेस्बुक पेज का लिंक दिया होगा तीनों पर सभी जानकारियां अच्छे तरीके से फील करें कुछ समस्य आती है तो मुझसे बोचें संस्थान के Facebook पेज़ पर जाएं वहां और जलूरी जानकारियां और जलूरी सूचनाएं भी है और अन्ने भविश में कुछ webinar की भी सूचना है क्योंकि सभी सूचना मैं आपको दे पाऊं तया समय पर ये बिल्कुँ जरीर नहीं है इसलिए मैं अपनी अधिकान से वीडियो में Facebook पेज़ के लिंक भी दे रहा हूँ आप उस संस्थान के Facebook पेज़ पर जाएं जो हर वीक कोई ना कोई webinar और गोश्टियां करवा रहे हैं उसको करें join और mind management को लेकर एक दिवसे webinar में आप सभी यहों शामील वीडियो को इसलिए share करें क्योंकि सूचनाई जैसे मैंने दी आपको वैसे आपके माध्यम से भी सूचनाई कहीं और कहुंचे यही मेरा उद्देश है और यही मेरे चैनल का मोटो है कि सही समय पर सही व्यक्ती पर सही सूचनाई प्राप्त हों कि आप उस सूचनाऊं को ज्यान में परवर्तित करने के दिशा में अपना पहला कदम कम से कम बढ़ा पाएं वीडियो करता हूँ समाप परतिकरिया आपने जरूर दें नमस्का जैन